नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 10 शेयर के बारे में, स्पेशलिटी chemicals और जो अन्य केमिकल सेक्टर है जैसे एग्री chemicals है, तो इन सारे चीज़ों को मिला करके हम टॉप 10 कंपनीज के बारे में बताएंगे। खास करके स्पेशलिटी chemicals जिसके आने वाले समय में काफ़ी डिमांड हो सकती है, उसमें काफ़ी बूम आ सकता है, मतलब स्टॉक में काफ़ी तेज़ी आपको देखने मिल सकता है। क्योंकि जो चाइना है अपने यहाँ जो उनके यहाँ से स्पेशलिटी chemicals मतलब केमिकल सेक्टर जो कंपनी को हटाया जा रहा है, मतलब वहाँ जो इन्वायरमेंट का जो पॉल्यूशन का प्रॉब्लम है उसके कारण केमिकल सेक्टर के इंडस्ट्रीज़ को बंद किया जा रहा है। तो ऐसे में इंडिया की जो कंपनी है वो भी बूम होने वाली है। साथ साथ कोरोना वायरस के कारण जो चाइना के प्रति बायकॉट चाइना का पूरे वर्ल्ड में माहौल बना हुआ है, उसके कारण भी डिमांड वहाँ की कंपनियों का घटने वाला है। तो ऐसे में जो उसका डायरेक्ट बेनिफिट्स होगा वो इंडिया के केमिकल सेक्टर कंपनीज का होगा। साथ साथ जो इंडिया की केमिकल कंपनीज है उसका काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन है इंटरनेशनल लेवल पे, तो इन सारी चीज़ का बेनिफिट्स मिलेगा। चलिए हम बात करते हैं केमिकल सेक्टर के टॉप 10 कंपनीज के बारे में। तो दोस्तों ये है केमिकल सेक्टर की टॉप 10 कंपनी, जिसमें पहला है हमारा आरती इंडस्ट्री। आरती इंडस्ट्री काफ़ी इधर न्यूज़ में भी रहा था। इसका 4000 करोड़ का जो डील था वो कैंसिल हो गया बीच में ही, क्योंकि वो 10 इयर्स का वो डील था जो कि बीच में ही कैंसिल कर दिया गया, जिसके कारण ये काफ़ी न्यूज़ में था, काफ़ी इसमें करेक्शन भी आया था। तो आरती इंडस्ट्री सबसे पहला है, मार्केट कैपिटलाइजेशन 17,000 करोड़ का है, देख सकते हैं। उसके बाद हमारा है PI industries. PI industry market capitalisation 21,000 crore का। उसके बाद तीसरा जो हमारा है SRF। SRF industry, इसका जो काफ़ी डाइवर्सिफाइड मतलब पोर्टफोलियो है बिजनेस का, तो काफ़ी डाइवर्सिफाइड बिजनेस है। तो ये सारे जो हमारे देख रहे हैं ऊपर में जो हमारा है ये सारे स्पेशलिटी केमिकल से है, और नीचे फिर हम जो UPL है वो हम एग्रो केमिकल से लिए हुए हैं। डिफरेंट डिफरेंट केमिकल सेक्टर से इन सारे स्टॉक्स को लिया है। तो देख सकते हैं आरती इंडस्ट्री, उसके बाद आ गया PI industry, SRF industry, उसके बाद अतुल, देख सकते हैं इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन 13,000 करोड़ है। आगे हम चार्ट पे भी चलेंगे और वहाँ पर आपको हम दिखाएंगे कि इसका जो करंट प्राइस है क्या है, ईयर्स का लो है और जो 50 वीक हाई है, सारी चीज़ें हम दिखाएंगे। उसके बाद नवीन फ्लोरिन, उसके बाद देख सकते हैं बेयर कॉर्प साइंस, उसके बाद UPL, उसके बाद विनेती ऑर्गेनिक्स, उसके बाद 9 एल्काइल एमीन्स, उसके बाद है रेलीज इंडिया। रेलीज इंडिया हमने इसलिए शामिल किया है कि इसमें भी काफ़ी तेज़ी देखने मिला है और इसमें राकेश झुनझुनवाला जी भी ने माल उठाया है। तो अब हम चलते हैं, आपको डाटा पर लेकर चलते हैं जो टॉप स्पेशलिटी chemicals है। देख सकते हैं यहाँ पर हम यहाँ पर चार्ट पर आपको दिखाते हैं जो स्पेशलिटी chemicals देख सकते हैं। यहाँ स्पेशलिटी chemicals के जो आरती इंडस्ट्री है देख लीजिए 17,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। उसके बाद देखते हैं अतुल है, आरती इंडस्ट्री 52 वीक हाई देखते हैं 1191 और जो 52 वीक लो है 662 और करंट प्राइस जो है देखते हैं 978। तो आपको अभी क्या करना चाहिए, आप अभी चाहे तो पहला इंस्टॉलमेंट इसमें लगा सकते हैं या वेट कर सकते हैं मार्केट के करेक्शन का। जब तक मार्केट में करेक्शन आता है तो speciality chemicals के जो भी स्टॉक्स है उसमें आपको गिरावट नहीं देखने मिल सकती है, क्योंकि काफ़ी इधर तेज़ी देखने मिला है इस सेक्टर में। मार्केट में गिरावट के बाद जैसे रिकवरी आया तो ये सारे स्टॉक सबसे पहले रिकवर कर लिए। उसके बाद है अतुल, अभी करंट प्राइस देखते हैं 4507 रुपीज़ और जो इसका 52 वीक लो है देखते हैं 3256 और जो 52 वीक हाई है 5447। उसके बाद विनती ऑर्गेनिक्स, ये सारे speciality chemicals से हैं, 1009 अभी इसका करंट प्राइस है। उसके बाद इसका देखते हैं 52 वीक हाई 1255 और जो इसका 52 वीक लो है वो है 651। उसके बाद हमारा आ गया नवीन फ्लोरिन, इसका करंट प्राइस देखते हैं 1638 और इसका जो 52 वीक का है उसके करीब है, ये देख सकते हैं 1694 और जो लो है 570। उसके बाद एल्काइन एमीन्स, जो एल्काइन एमीन्स है वो इसका करंट प्राइस है 2098 इसका करंट प्राइस है और इसका जो 52 वीक लो है वो है 660 और जो 52 वीक हाई है वो है 2166। तो ये सारे speciality chemicals से है। और जो अन्य अन्य स्टॉक्स हमने लिया है और जैसे डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो वाले देख सकते हैं SRF, इसका करंट प्राइस है आपको 3620 और इसका जो देख सकते हैं यहाँ पर जो 52 वीक लो है 2492 और जो 52 वीक हाई है वो है 4258। तो यहाँ से आप मनी कंट्रोल पे आकर के आप भी सर्च कर सकते हैं। कैसे सर्च करना है वो भी हम आपको आगे बता देंगे कि कैसे आप आकर के यहाँ से सारे जो सेक्टर वाइज है सारे स्टॉक्स को यहाँ से खोज सकते हैं और मार्केट कैपिटलाइजेशन के earning पर शेयर के आधार पर जो भी चीज़ है जिसके आधार पर आप सर्च करना चाहते हैं उसके आधार पर कर सकते हैं। उसके बाद हमारा अगला है एग्रो chemicals एंड पेस्टिसाइड्स। जो एग्रो chemicals है और पेस्टिसाइड है उसमें पहला है UPL, देखते हैं पेस्टिसाइड एग्रो chemicals. उसके बाद बेयर कॉर्प साइंस, इसका करंट प्राइस है 5870 और 52 वीक लो है देखते हैं 2952 और 52 वीक हाई है 6000। UPL का 52 वीक लो 240, ये उसी समय बना था जब मार्केट क्रैश हुआ था। और 52 वीक हाई है 709। उसके बाद PI industry, ये भी काफ़ी मतलब डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, इसका भी 1536 इसका करंट मार्केट प्राइस है और 52 वीक लो जो है देख सकते हैं 973 और हाई जो है 1688। इससे आपको ये जज करना है, आपको पहले फंडामेंटल रिसर्च, इसका मैनेजमेंट एनालिसिस, किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले सबसे पहले आपको मैनेजमेंट को देखना है, फिर उसके फंडामेंटल्स को देखना है, उसके बाद आपको उसके बिजनेस के ग्रोथ को देखना है। सारे से रिसर्च करने के बाद आपको करना है। हम आपको जो 10 बेहतरीन स्टॉक्स है वो भी बता रहे हैं यहाँ पर, और साथ साथ दूसरे जो अन्य स्टॉक्स है आप उसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। रिलीज इंडिया देख सकते हैं 260 ये करंट प्राइस है और इसका जो 52 वीक लो है 127 और 52 वीक हाई 272। तो ये सारे स्टॉक्स थे जिसको मैंने कवर किया। आप इसमें से कोई भी स्टॉक चूज करते हैं तो सबसे पहले आपको मैनेजमेंट का एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस, उसके बाद बिजनेस में आगे कैसे ग्रोथ होने वाली है, ये सारे एनालिसिस करना है। उसके बाद आपको कैसे इन सारी कंपनियों को सर्च कर सकते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आना है आपको मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर, यहाँ पर टाइप करना है आपको जो भी स्टॉक सर्च करना है। जैसे हम यहाँ पर UPL type कर दिए, UPL type करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा नीचे, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप UPL पर क्लिक करते हैं वो आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपको ये पीर कंपैरिजन में जाना है, देख सकते हैं पीर्स कंपैरिजन, मतलब जो भी इस सेक्टर के कंपनी है उसके साथ जो इनका कंपैरिजन है उसको पीर्स कंपैरिजन कहते हैं। तो पीर्स कंपैरिजन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक किए यहाँ व्यू मोर आएगा, देख सकते हैं यहाँ पर पीर कंपैरिजन UPL bear Corp, यहाँ सारा PI industry सारा है। तो यहाँ व्यू मोर पर क्लिक करना है। जैसे व्यू मोर पर क्लिक करेंगे आपको खुल जाएगा पूरा का पूरा यहाँ पर सर्च बार के साथ। यहाँ पर देखते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन के अनुसार आपको सर्च करना है या नेट सेल्स के अनुसार, नेट प्रॉफिट, टोटल एसेट के अनुसार, नेट इनकम या अदर इनकम, रॉ मटेरियल, तो यहाँ पर जिसके अनुसार, टैक्स के अनुसार, earning पर शेयर के अनुसार, कैश और बैंक बैलेंस के अनुसार, जिसके अनुसार करना है यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद पेस्टिसाइड एंड एग्रो chemicals, यहाँ पर देख सकते हैं मेटल माइनिंग, मेटल्स, यहाँ पर जो भी है ऑनलाइन सर्विसेज, यहाँ पर जिसके भी अनुसार आप कर सकते हैं, जिस तरह के भी स्टॉक को सर्च करना चाहते हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं। मनी कंट्रोल बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट है, यहाँ से आप जिस तरह के स्टॉक चाहें उस तरह के स्टॉक को सर्च कर सकते हैं, खोज सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा देना है ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप आगे भी देखते रहें।